हेलो बच्चों, मैं Neha Sen nav bharti परिवार में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे कक्षा 11 की पाठ्य पुस्तक aaroh, जो कि अनिवार्य hindi की पाठ्य पुस्तक है आपकी। उसका दूसरा काव्य खंड का दूसरा पाठ मीरा बाई, मीरा बाई के पद। चलिए पढ़ते हैं उनके बारे में। सबसे पहले हम मीरा बाई के बारे में जानते हैं। मीरा बाई कौन थी? मीरा बाई का जन्म सन चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी के लगभग राजस्थान में मेड़ता जो रियासत थी मारवाड़, उसके कुड़की नामक गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम रत्नसेन था और इनके जो दादाजी थे वो राव जोधा जी थे, जिनके नाम पर जोधपुर बसा हुआ है। और इनकी पोती थी ये। इनके जो पति थे वो राणा सांगा के बेटे, बड़े बेटे जो थे भोजराज जी वो थे, जिनका खानवा के युद्ध के दौरान वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं। छोटी आयु में ही इनकी माता का देहांत हो जाता है मीरा बाई का, और बचपन से ही श्री कृष्ण की भक्ति में लीन रहती हैं। जैसे जैसे ये बड़ी होती है वैसे वैसे श्री कृष्ण के प्रति इनका प्रेम बढ़ता जाता है और उन्हें वह अपना पति मानने लगती हैं। जब इनके पति का, भोजराज जी का देहावसान हो जाता है, वो मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं, वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं, तब इन्हें पूरी तरह से स्वतंत्र हो जाती है भगवान श्री कृष्ण की भक्ति करने के लिए। और श्री कृष्ण की भक्ति में इतनी लीन हो जाती हैं कि ये अपने परिवार की जो मान मर्यादा है उनको भी नहीं देखती हैं, इन्हें कोई परवाह नहीं रहती है उनकी। सारे संसार के रीति रिवाजों को त्याग कर ये भगवान श्री कृष्ण के मंदिरों में नाचती हैं, गाती हैं, भजन कीर्तन करती हैं, साधु सन्यासियों की संगति लेती हैं, जिनको देखकर इनके जो परिवार वाले हैं, ससुराल वाले हैं, वो दुखी होते हैं और इन्हें कई बार इनको मारने का प्रयास किया जाता है, इनकी हत्या करने का प्रयास किया जाता है। इनके जो देवर होते हैं राणा विक्रमादित्य, वो इन्हें विष का प्याला भरकर भेजते हैं, माला के अंदर सांप भर के, सांप रख के भेजते हैं, इन्हें भूत प्रेत से भरी हुई कोठरी के अंदर बंद करवा दिया जाता है। बहुत प्रयास किए जाते हैं इन्हें समाप्त करने के, लेकिन फिर भी ये श्री कृष्ण की भक्ति के कारण ये इनका जो जीवन है वो बच जाता है और श्री कृष्ण के प्रति इनकी जो भक्ति है वो बढ़ती जाती है। इनकी जो रचनाएं हैं उन रचनाओं में नरसिंह जी का मायरा, राग गोविंद, राग सोरठ के पद, गीत गोविंद की टीका, मीराबाई की मल्हार, राग विहाग, फुटकर पद, गरवा गीत आदि प्रमुख हैं। इनकी जो भाषा अगर देखो आप तो इनकी भाषा राजस्थानी है मूलतः, लेकिन राजस्थानी के अलावा ब्रज भाषा के कुछ शब्द भी इनके काव्य में मिलते हैं। साधु जो सूफी संत थे उनका भी इनके ऊपर प्रभाव देखने को मिलता है। और इनके जो पद हैं उन पदों में भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं का वर्णन किया गया है। इन्होंने अपने आप को पूरी तरह से भगवान श्री कृष्ण को समर्पित कर रखा है। मतलब इनके जीवन का सब कुछ कौन है? भगवान श्री कृष्ण ही है। आपके पाठ्यक्रम में इनके दो पद दिए हुए हैं, आइए उनका अध्ययन करते हैं। पहला पद, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरा ना कोई। इसकी भूमिका क्या है? ये पद जो आपके पाठ्यक्रम में दिए हुए हैं ये किसके द्वारा संकलित किए गए हैं? इसके संकलनकर्ता नरोत्तम दास स्वामी जी हैं और मीरा मुक्तावली से ये लिए गए हैं। ठीक है, अगर आपके प्रसंग आता है, आ, मतलब आप जब व्याख्या करते हैं तो उस प्रसंग में आपको यही लिखना है कि प्रस्तुत पद्यांश या प्रस्तुत पद मीरा मुक्तावली से लिया गया है और उसके संकलनकर्ता कौन है? श्री नरोत्तम दास स्वामी जी हैं।
इस पहले पद में मीराबाई ने श्री कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम भक्ति को व्यक्त किया है। वे श्री कृष्ण को ही अपना सर्वस्व मानती है और सांसारिक अन्य सभी रिश्ते नाते सगे संबंधियों का परित्याग करते हुए मीरा व्यर्थ की सांसारिक मोह माया में उलझे लोगों के प्रति अपना दुख प्रकट करती है और प्रभु के भक्तों को देखकर वो खुश हो उठती हैं। वो बताती हैं कि किस प्रकार उन्होंने पारिवारिक बंधनों को तोड़ा है और कृष्ण भक्ति के प्रेम को अपनाया है। अंत में वह खुद को श्री कृष्ण की दासी बताती हैं और प्रभु को, प्रभु से अपना उद्धार करने की याचना करती हैं। देखते हैं, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो ना कोई, जाके सर मोर मुकुट मेरो पति सोई। अब यहाँ पर इन्होंने श्री कृष्ण के सौंदर्य का वर्णन करते हुए कहा है कि मेरे तो गिरधर गोपाल हैं, दूसरा कोई नहीं। अर्थात जो गिरवर को धारण करने वाले, गोवर्धन पर्वत को धारण करने वाले, गायों का पालन पोषण करने वाले हैं भगवान श्री कृष्ण हैं, मेरे आराध्य तो वही हैं। जाके सर मोर मुकुट, जिनके सिर पर मोर का मुकुट है, और मेरे पति तो वही ही हैं। छाड़ी दही कुल की कहानी कहा करी है कोई, कि मैंने तो उनके लिए ये संसार की जो लोक लाज है उसको भी त्याग दिया, परिवार की मान मर्यादा को भी मैंने त्याग दिया, उनके भंग होने से मैं नहीं डरती, मुझे डर नहीं लगता कि कोई मेरा कोई क्या बिगाड़ेगा जब श्री कृष्ण मेरे साथ हैं, मेरे आराध्य मेरे साथ हैं, तो इस संसार का कोई भी कोई व्यक्ति मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। संतन डिग बैठी बैठी लोक लाज हुई, संतों की संगति में बैठ करके, यानी अच्छे लोगों की संगति में बैठ करके, भक्ति भावना में लीन रह करके मैंने जो है ये कमाई, ये पूंजी कमाई है। कौन सी पूंजी? भगवान की भक्ति रूपी पूंजी मैंने कमाई है। और अब मैं इस लोक संसार की जो नियम है, जो रीति रिवाज है, उनसे नहीं डरती, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है उन सब का, क्योंकि मेरे तो आराध्य कौन है? श्री कृष्ण है, और उन्हीं की भक्ति में मुझे असीम आनंद की प्राप्ति होती है। असवन जल सींची सींची प्रेम बेली बोई, मैंने आंसुओं के जल से इस प्रेम रूपी बेल को सींचा है, उसको बड़ा किया है धीरे धीरे। अब ते बेल फैल गई आनंद फल हुई, अभी ये प्रेम रूपी बेल जो है वो फैल गई है और अब इसमें फल आने का समय हो गया, अर्थात आनंद प्राप्त करने का समय अब हो गया है। दूध की मथनियाँ बड़े प्रेम से बिलोई, मैंने इस जो दही था, इस दही को दूध जमने के बाद क्या हो जाता है, दही हो जाता है। तो मैंने दूध जमाने के पात्र को बहुत प्रेम से रई की सहायता से मथा। हम दही बिलोते हैं ना, तो बिलोने के लिए किसका काम, किसको काम में लेते हैं, मथनी। मथनी होती है रई। तो रई को जब हम काम में लेते हैं, उसको बिलोते हैं अच्छी तरीके से, तो क्या होता है, जो मक्खन होता है, जो घी होता है, वो ऊपर आ जाता है और जो छाछ होती है वो नीचे रह जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर मीराबाई ये वर्णन कर रही है कि मैंने दूध जमाने का जो बर्तन है उसमें प्रेम पूर्वक रई डाली और रई की सहायता से उसको मथा, और ऐसा करने पर जो दही था वो दही में से मथ करके मक्खन तो अलग हो गया और जो छाछ बची उसे मैंने अलग कर दिया और मक्खन निकाल कर रख लिया। अर्थात दही को मथ कर मैंने उसका प्रेम और भक्ति रूपी जो सार तत्व था वो ग्रहण कर लिया और छाछ जैसी जो सारहीन चीज़ थी, महत्वहीन चीज़ थी, उसको त्याग दिया, उसको फेंक दिया। अब यहाँ पर मीरा आगे क्या कह रही है कि दधि मथि घृत काढ़ी लियो और डार दही छोई, मतलब दही को मथ करके मैंने घी निकाल लिया और छाछ को छोड़ दिया। भगत देख राजी हुई, जगत देख रोई, कि यहाँ पर जो मीराबाई है वो वर्णन कर रही है श्री कृष्ण के भक्तों को देखकर, उनकी भक्ति को देखकर उन्हें आनंद की प्राप्ति होती है और संसार की मोह माया को देख करके, सांसारिक जो भव बंधन है उनको देख करके उन्हें दुख प्राप्त होता है, उन्हें देख करके वो रोती हैं। दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोही। मीरा निवेदन करती है, मीराबाई प्रार्थना कर रही है, याचना कर रही है श्री कृष्ण से कि हे गिरधर लाल, मैं तो आपकी दासी हूँ, अब आप ही मुझे इस संसार के भव बंधन से, इस संसार की मोह माया से छुटकारा दिला सकते हैं, मेरा उद्धार कर सकते हैं। दूसरा पद देखते हैं। पग घुंघरू बांध मीरा नाची। इस पद में मीरा ने अपने प्रभु श्री कृष्ण की भक्ति में पूरी तरह से लीन हो जाने की भावाभिव्यक्ति की है। वह अपने नारायण के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित है और उन्होंने श्री कृष्ण के प्रेम में अपनी तन मन की सुधि खो दी है। इसीलिए लोग उन्हें क्या कहते हैं, बावरी कहते हैं, पागल कहते हैं और परिवार वाले उन्हें कुल का नाश करने वाले की संज्ञा देते हैं, कुल नाशी कहते हैं। इस पद में यह भी बताया गया है कि मीरा के परिवार वाले मीरा को मारने का प्रयास करते हैं, लेकिन श्री कृष्ण उनकी रक्षा करते हैं, उनको हर प्रकार की कठिनाइयों से उन्हें बचाते हैं और इसलिए मीरा कहती हैं कि मुझे तो जो अविनाशी भगवान है, जो श्री कृष्ण है, उनकी प्राप्ति सहज ही हो गई है। पग घुंघरू बांध मीरा नाची। मीराबाई कहती है कि मैंने अपने पैरों में घुंघरू बांध लिए हैं और अब मैं श्री कृष्ण के सामने आनंदित होकर नाच रही हूँ, नृत्य कर रही हूँ। मैं तो मेरे नारायण सु आपई हो गई साची, और मैंने तो पूरी तरीके से अपने आप को भगवान श्री कृष्ण के प्रति समर्पित कर दिया है। और जब मैंने उन्हें अपने आप को समर्पित कर दिया तो उनके लिए ये सिद्ध हो गया, मैं उनके लिए सच्ची भक्तिन बन गई। अर्थात मैंने अपना सब कुछ किसे सौंप दिया? श्री कृष्ण को सौंप दिया। और ऐसा करने से मैंने अपनी भक्ति का सच्चा प्रमाण दिया है, मैंने प्रमाणित कर दिया है कि मैं उनकी भक्तिन हूँ। लोग कहे मीरा भई बावरी न्यात कहे कुलनासी। ऐसा देख कर जो परिवार के लोग हैं, जो आसपास के लोग हैं, वो तो क्या कहते हैं, मीरा को पागल कहते हैं, बावरी यानी पागल कहते हैं। और जो कुल के जो परिवार वाले हैं, जो समाज के लोग हैं, वो क्या कहते हैं कि ये तो कुल का नाश करने वाली है, इसे परिवार की मान मर्यादा का कोई ध्यान नहीं है, लोगों के सामने नाचना गाना <clears throat> कीर्तन करना ये सब उनकी परिवार की मर्यादा के खिलाफ था, विरुद्ध था। लेकिन मीराबाई फिर भी श्री कृष्ण की भक्ति में लीन रहती थी, साधुओं की टोलियों के साथ घूमती थी, भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति के सामने नृत्य करती थी। तो ये सब क्या था? उनकी मान मर्यादा के खिलाफ था, विरुद्ध था, इसीलिए उन्हें कुल का नाश करने वाला कहा गया। विष का प्याला राणा भेजा पीवत मीरा हासी। और उनकी इन क्रियाकलापों को देखकर उनके जो देवर थे राणा विक्रमादित्य, भोजराज जी के छोटे भाई मीराबाई के देवर, उन्होंने मीराबाई को मारने का प्रयत्न किया। उन्होंने विष का प्याला भरकर भेजा, लेकिन मीरा उसको हंसते हंसते पी गई, फिर भी उन्हें कुछ नहीं हुआ। श्री कृष्ण ने उनके प्राणों की रक्षा की। मीरा के प्रभु गिरधर नागर सहज मिले अविनाशी। अब मीराबाई यहाँ वर्णन के लिए कि भगवान श्री कृष्ण की दया से वह विष भी उनका कुछ नहीं बिगाड़ सका। मीरा के जो स्वामी हैं, मीरा के जो ईश्वर हैं, प्रभु है, वह कौन है? गिरधर नागर हैं। गिर को धारण करने वाले चतुर श्री कृष्ण हैं। कोई उनका क्या बिगाड़ सकता है? जब भगवान श्री कृष्ण की कृपा दृष्टि उन पर है तो कोई भी विष उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, कोई भी कठिनाई उनकी सामने बाधा नहीं बन सकती। और ऐसा उनकी भक्ति से उन्हें प्राप्त हुआ है, उन्हें सहज ही भगवान श्री कृष्ण की प्राप्ति हो गई है। उन्हें बहुत सरलता से, बहुत ही आसानी से भगवान कृष्ण की प्राप्ति हो गई है। अच्छा बच्चों, फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।